Hello my dear friends and welcome to India's largest learning platform Unacademy. स्वागत है आप सबका इंडिया के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म पे, जहां आप सीख सकते हैं हर वो चीज़ जो आप सीखना चाहते हैं। आज आपको इस वीडियो के माध्यम से जो मैं बताना चाहता हूं, मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा वैकेंसी कौन सा वैकेंसी आप लोगों के लिए आया है और कहां आप पहुंच सकते हैं। देखिए मेरे भाई, लॉकडाउन का साल है। लॉकडाउन के साल में लोगों की नौकरियां जा रही हैं, लोग अपने स्थान को गंवा रहे हैं, लेकिन आपके पास बहुत ही बेहतरीन मौका है अपना स्थान सुनिश्चित करने का सरकारी डिपार्टमेंट्स में, सरकारी नौकरी में। आइए बात करते हैं जेई का जो बम्पर भर्ती आया है। तो आज का ये वीडियो हमारा जो रहेगा ये बम्पर भर्ती के लिए रहेगा। जूनियर इंजीनियर का बम्पर भर्ती आया है, इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज इस वीडियो के अंत तक मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन सा वैकेंसी आया है, कैसे आप उसको अप्लाई करें, कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं और कैसे आप उसमें सिलेक्शन पा सकते हैं। तो सारी चीजें आपको इसमें आज देखने को मिलेगा, तो अंत तक बने रहिएगा। और अंत में जाने से पहले वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कौन सा channel? Let's crack GATE ESE civil. आपको जिस भी चैनल पे ये वीडियो देखने को मिले, आप let's crack GATE ESE civil को सब्सक्राइब करिएगा मेरी सारी वीडियोस को देखने के लिए। तो देखिए, जूनियर इंजीनियर कौन होता है बेटा, आप सब भली भांति परिचित हैं। आप सब भली भांति परिचित है कि जूनियर इंजीनियर का पोस्ट ऐसा पोस्ट है जो सबसे ज्यादा डिमांड में आ रहा है, क्योंकि इसको पाना थोड़ा सा आसान है। तो आप भूल जाइए गेट को, भूल जाइए ईएससी को, बस एक बार सरकारी नौकरी आप ले लीजिए। एक बार कोई भी सरकारी नौकरी आप ले लीजिए, भले ही ये बीटेक वालों के लिए नहीं है, ये डिप्लोमा की डिग्री, ये डिप्लोमा की जॉब होती है, लेकिन आपको एक बार कोई भी सरकारी नौकरी मिल जाएगा तो आपको इतना आत्मविश्वास आ जाएगा, इतना भरोसा खुद पे हो जाएगा कि आप कोई भी पेपर फिर निकाल सकते हैं। तो इससे पहले कि हम शुरू करें इस बम्पर ओपनिंग के बारे में बात करना, आप पहले मुझे जान लीजिए। मेरा नाम है Ankur Malik और मैं सिविल इंजीनियरिंग का बहुत सीनियर फैकल्टी हूँ। gate ईएससी का मैं एक्सपर्ट हूँ। छह साल से ज़्यादा का समय है, पूरे देश में मैंने स्टूडेंट्स को पढ़ाया है गेट के लिए, ईएससी के लिए और पीएसयूज के लिए, SSC-JE के लिए और ऑल इंडिया रैंक्स हमने प्रोड्यूस किया है। डायरेक्टर हूं मैं एक ऐसे इंस्टीट्यूट का जिसने पिछले चंद सालों में सबसे ज़्यादा सिलेक्शन दिए हैं, सबसे ज़्यादा सिलेक्शन दिए हैं। अगर मैं बात करता हूं एसएससी की, एसएससी में सबसे ज़्यादा सिलेक्शन देने वाला कोई इंस्टीट्यूट है तो वो ये इंस्टीट्यूट है। इस इंस्टीट्यूट का मैं डायरेक्टर हूं। मैंने इस इस जगह से इतने बच्चों को सिलेक्शन दिया और आप भी वो सिलेक्शन इस बार पा सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, आपके लिए एक ही चीज इंपॉर्टेंट है ये, और दूसरा आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि अब मैं लॉकडाउन में आप लोगों के लिए लेके आया हूं।
प्लस एजुकेटर मैं बन गया हूं अनअकैडमी पे और आप इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म पे Ankur Malik के साथ जुड़ सकते हैं। लेकिन आपको याद रखना है कि हमारा क्लास डेली नौ बजे होता है, ताकि आप कोई भी क्लास मिस ना करें, आप कोई भी चीज मिस ना करें। आपको इस चैनल को अभी के अभी जाके सब्सक्राइब करना होगा और सब्सक्राइब करने के बाद आपको वहां मेरी सारी वीडियोस देखनी है, उन्हें लाइक करना है और मेरा प्रोफाइल वहां आपको मिलेगा। इस बायो के लिंक में भी आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा जो अनअकैडमी ऐप पे है, उसको जाके फॉलो करिएगा ताकि कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। चलिए बात करते हैं। अब आप बात करेंगे कि सर हमें आपसे जुड़ना है, हम आपसे कैसे जुड़े। पूरा वीडियो देखिएगा बेटा, उसके बाद फैसला कीजिएगा। ये मेरा नंबर है, इस नंबर पे आप मुझे मैसेज करके कोई भी जानकारी व्हाट्सएप पे पा सकते हैं। दूसरा, अगर आप अनअकैडमी पे जुड़ना चाहते हैं, इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, इंडिया के सबसे बेहतरीन फैकल्टी आज यहाँ पढ़ा रहे हैं और आप लोगों को वो ज्ञान दे रहे हैं जो आपको चाहिए। आपको यूज करना होगा ये referral code A M U S, Ankur Malik Unacademy studies. A M का मतलब है Ankur Malik और यू एस का मतलब है अनअकैडमी स्टडीज। आप इस रेफरल कोड को इस्तेमाल करेंगे। इस्तेमाल करने के बाद देखिए कम से कम एक साल का लीजिएगा, एक साल में आप बहुत कम पैसे में आपको मिलता है। और आप स्क्रीनशॉट भेजिए इस नंबर पे। एक बार आप इस नंबर पे स्क्रीनशॉट भेजेंगे तो आप मेरे स्टूडेंट्स हो जाएंगे और मुझे अपने स्टूडेंट्स को उनकी मंजिल तक पहुंचाना बहुत बखूबी आता है। चलिए बात करते हैं बम्पर भर्ती के बारे में, आज हम सारी जानकारी लेते हैं। सबसे पहला वैकेंसी जो आया है, सबसे पहला वैकेंसी जो आया है वो आया है राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड में। राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड का रिक्रूटमेंट है, पुराना रिक्रूटमेंट है। आप लोगों की खुशकिस्मती है कि ये दोबारा ओपन हुआ है। आप लोगों की खुशकिस्मती है कि ये दोबारा ओपन हुआ है। 20 जून 2020 को ये दोबारा अपडेट हुआ था, ग्यारह बज के दस मिनट पे राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड का ये वैकेंसी है। सबसे पहले आपको बताता हूं, इतना वैकेंसी आया है बेटा कि आप थोड़ी सी मेहनत, बस जो मैं आपको पढ़ाऊंगा पेपर तक, सिर्फ उतना भी आप पढ़ लेंगे तो आप सिलेक्शन पा लेंगे। सिविल वाले लोग, मैं सिविल इंजीनियरिंग का हूं, बाकी लोग भी सुनेंगे पूरा वीडियो। सिविल वाले लोगों को तो मैं गारंटी देता हूं कि आप मेरे साथ जुड़िए और हम इस पेपर को निकाल देंगे पहली अटेम्प्ट में। आइए बात करते हैं, वैकेंसी को एक बार ध्यान से देखिएगा। देखिए वैकेंसी की डिटेल्स आपको देते हैं। कितनी वैकेंसी है भाई, एक हजार चौवन पोस्ट हैं, एक हजार चौवन, वन जीरो फाइव फोर पोस्ट है बेटा। कभी कभी निकलती है इतनी वैकेंसी, और इतनी वैकेंसी जब निकले उसको लपक लो भाग के, ताकि छूट ना जाए मौका। तो जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी है बेटा। मैं आपको डिपार्टमेंट वाइज बताता हूं कि किस डिपार्टमेंट में किस ब्रांच का कितना वैकेंसी निकला है। हमेशा एक कंफ्यूजन रहता था, हमेशा एक कंफ्यूजन रहता था कि सर डिग्री वाला अप्लाई करेगा, डिप्लोमा वाला अप्लाई करेगा, दोनों अप्लाई करेंगे, दोनों के लिए अलग अलग वैकेंसी आया है।
उसके अलावा फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। आई रिपीट, फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जिस दिन आपके पेपर की नोटिफिकेशन आएगी उससे पहले आपके हाथ में डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए। तो फाइनल ईयर के बच्चों के लिए बहुत अच्छा मौका है इतनी कम उम्र में एक अच्छी पोस्ट पाने का, जेई का पद पाने का। तो बेटा पीडब्ल्यूडी की जब मैं बात करता हूं, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट की, तो देखिए जेई सिविल की कितनी वैकेंसी, दो सौ चौवन, दो सौ छिहत्तर पोस्ट पीडब्ल्यूडी की। पीडब्ल्यूडी की एक पोस्ट के लिए भी लोग मरते हैं बेटा, यहाँ पे दो सौ छिहत्तर पोस्ट का मौका है, 276। ऐसे ही जेई इलेक्ट्रिकल का डिग्री वालों का कुछ ये और डिप्लोमा वालों का कुछ ये, डिप्लोमा वालों का ये, ये सारी वैकेंसीज को आप देखते चलेंगे। Department of water resources civil की फिर से वैकेंसी आप देखेंगे हमेशा ज्यादा रहती है। डिप्लोमा वालों को ज्यादा मौका दिया गया है किस में, वाटर रिसोर्स में। डिप्लोमा को मौका दिया गया वाटर रिसोर्स में और डिग्री को मौका दिया गया पीडब्ल्यूडी में। पीडब्ल्यूडी ज्यादा अच्छा डिपार्टमेंट है, ज्यादा अच्छा महकमा है, मैं आप लोगों को बता देता हूं। उसके बाद मैकेनिकल वाले लोग भी निराश ना हो, थोड़ा कम है वैकेंसी लेकिन है जरूर। आपको तो एक ही चाहिए, क्या बोला, आपको तो एक ही चाहिए बेटा, कितनी भी पोस्ट हो हमें क्या फर्क पड़ता है, हमें तो एक ही पोस्ट चाहिए, बस एक वो पोस्ट जिसपे आपको सिलेक्शन पाना है। उसके अलावा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट सिर्फ और सिर्फ सिविल की वैकेंसी है, डिग्री वालों के लिए बहुत अच्छी बात है, बहुत बड़ी खुश खुशखबरी है, बहुत बड़ी न्यूज है। और डिप्लोमा वालों के लिए भी काफी वैकेंसी है, इसको आप देख सकते हैं। Rajasthan state AMB, JE civil के लिए इतना, जेई इलेक्ट्रिकल के लिए इतना। इसको पढ़ें बेटा और इसको पढ़ने के बाद जल्दी से जल्दी इस वेबसाइट पे लॉगिन करें और वेबसाइट पे आप अपनी सबसे पहले अपना फॉर्म भर दें, अपने पेपर की तैयारी फिर हम शुरू करेंगे। पहले आपको अप्लाई करना होगा। आइए आगे देखते हैं कैसे अप्लाई करना है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से कि कैसे अप्लाई करना है। Rajasthan R S M S S B junior engineer recruitment 2020, सारे इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। चौबीस छह दो हजार बीस से लेके आठ सात दो हजार बीस, इस डेट को नोट कर लो, इससे पहले ही आपको करना होगा। नोटिफिकेशन को डिटेल में पढ़ें, ये वादा करें आप मुझसे इस वीडियो को देखते देखते कि इस वीडियो को बंद करते ही तीन नोटिफिकेशन की मैं बात करूंगा, तीनों नोटिफिकेशन की कोशिश करेंगे। एक नोटिफिकेशन अभी आया नहीं है, दो नोटिफिकेशन आ चुका है, दोनों को डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करके डिटेल में पढ़ेंगे। और जो लोगों को नहीं मिलता है इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सएप करेंगे, मैं आपको लिंक भेज दूंगा। आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करेंगे, मैं आपको लिंक भेज दूंगा। Nine four triple six double eight nine eight three, चौरानवे छह सौ छियासठ अठासी नौ सौ तिरासी, इस नंबर को याद कर लें अगर आप जेई में सिलेक्शन पाना चाहते हैं। देखिए उसके बाद अपनी बेसिक डिटेल्स को फिल करें, अपना फोटो, साइन, आईडी, सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर दें। खुद नहीं कर सकते हैं कोई बात नहीं, किसी मित्र से करा लें, किसी से नहीं करवा सकते ई मित्र से करा लें, लेकिन इस फॉर्म को जरूर भर दें आप लोग। उसके बाद चेक योर फील्ड डिटेल्स, जो भी आपने भरा है उसको चेक कर लें और उसके बाद सबमिट बटन को आप प्रेस कर दें। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपको क्या होगा, आपको पेमेंट मांगेगा।
कुछ जो पेमेंट रिक्वायर्ड है उस पेमेंट को भर दें ताकि आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाए। कितना पेमेंट है, कितना पैसा है, सब्र बनाए रखें, अगली स्लाइड में बता रहा हूं। उसके बाद इसका एक प्रिंट आउट ले लें फाइनल का, ताकि आपको हमेशा के लिए वो सबूत रहे। प्रिंट आउट नहीं लेना है, स्क्रीनशॉट ले लें, स्क्रीनशॉट नहीं लेना है आप उसका फोटो ले लें, अगर लैपटॉप पे आप कर रहे हैं तो फोटो लेके उसको मेल कर लें खुद को, ताकि आपके पास हमेशा के लिए वो सेव रहे। आइए, Rajasthan staff selection board Jaipur की हम बात कर रहे हैं। देखिए जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी है, एडवर्टाइजमेंट नंबर पहली बना दिया इसको 2020 की। एप्लीकेशन फी कितनी रहेगी बेटा? जनरल, ओबीसी और क्रीमी लेयर के लिए साढ़े चार सौ रुपया है। कितना है? साढ़े चार सौ रुपया। अदर स्टेट कैंडिडेट साढ़े चार सौ। आप लोग कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर दूसरे स्टेट के लोग अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। बिल्कुल कर सकते हैं, साढ़े चार सौ फीस लगेगी, अप्लाई करिए सब लोग। पूरे देश के बच्चे चाहे किसी भी कोने से हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी नॉन क्रीमी का ये फीस रहेगा, एससी एसटी कैंडिडेट्स का ये फीस रहेगा। इंपॉर्टेंट डेट्स ये बिल्कुल इसका याद कर लें बेटा। ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ 4 मार्च 2020 को, लास्ट डेट था 2 अप्रैल, लेकिन उसके बाद दोबारा ओपन हुआ है। इन्होंने वादा किया था कि वैकेंसी बढ़ा के हम देंगे और वैकेंसी बढ़ा के इन्होंने दिया है। तो लास्ट डेट हमारा 8 जुलाई 2020 है, इससे पहले आपको अप्लाई करना होगा। फी पेमेंट का लास्ट डेट है 8 जुलाई। मैं बताता हूं आपको कि आप 5 जुलाई से पहले अपना सारा काम कर लें। उसके बाद बहुत बार ऐसा होता है कि सर्वर नहीं चलता है, कुछ नहीं होता है, हमें कोई भी रिस्क किसी प्रकार का नहीं लेना है। तो चलिए 5 जुलाई से पहले आप इसको भर देंगे। एग्जाम डेट बहुत जल्द देंगे, अभी नहीं दिया है, तो आपके पास काफी समय है तैयारी करने का। तैयारी कैसे करनी है उसकी वीडियोस जल्द मिलेंगी, उसके लिए आप मुझसे जुड़िए। मेरे नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं, नंबर दिया नहीं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए let's crack GATE ESE civil, और मेरे प्रोफाइल को सब्सक्राइब करिए जो इस वीडियो के बायो में आपको लिंक मिलेगा मेरा अनअकैडमी प्रोफाइल का, ताकि आप मुझसे जुड़ पाए, मैं आपको सारी नोटिफिकेशंस देता रहूं। एडमिट कार्ड भी इसके जल्दी आ जाएंगे, एक बार नोटिफिकेशन और सारी चीजें आ जाएंगी। तो एज लिमिट, आप सब इस एज लिमिट में आते हैं, 18 से 40 के कोई भी लोग इसको भर सकते हैं, ठीक है। और पेमेंट मोड कैसा रहेगा, कैसे भी भर दें, credit card, debit card, net banking, e Mitra, कैसे भी आप भर दें, सरकार को बस पैसा पहुंचना चाहिए आपके एप्लीकेशन फॉर्म का। एलिजिबिलिटी डिटेल्स क्या है, candidates having degree diploma in engineering from recognised university, final year के स्टूडेंट्स भी भर सकते हैं, लेकिन पेपर की डेट से पहले आपके पास डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए, इस बात को ध्यान रखेंगे सब लोग। आइए आगे बात करते हैं। दूसरा वैकेंसी जो हमारा आया है वो आया है पंजाब का, पंजाब पंचायती राज। जो लोग नॉर्थ से आते हैं, पंजाब पंचायती राज JEn का वैकेंसी आया है, जेई का वैकेंसी आया है। पंचायती राज अच्छा महकमा माना जाता है, अच्छा डिपार्टमेंट माना जाता है, पहली बात।
दूसरी बात, फिर से बहुत ज्यादा वैकेंसी है सिविल वाले लोगों के लिए, तो एक जैसा पेपर होगा राजस्थान का, पंजाब का और बाकी जो मैं बताऊंगा वो भी। आप एक बार तैयारी करेंगे सारे पेपर में बैठ सकते हैं। आप वैकेंसी एक बार देखिए, post name junior engineer civil, civil की कितनी वैकेंसी है? 79 वैकेंसीज, बहुत बड़ा नंबर होता है 79 छोटी स्टेट में। बोलेंगे सर वहां 1100 भी बहुत ज्यादा है, नहीं बेटा छोटा स्टेट है, जो लोग छोटी स्टेट से आते हैं उन्हें पता है 79 वैकेंसीज की कीमत। आपको चाहिए diploma in civil engineering. Punjab सरकार ने सारी कंफ्यूजन को दूर किया और नीचे अलग से लिखा है diploma in civil engineering is the requirement but degree people can also apply. Diploma requirement है बट डिग्री वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, इसको ध्यान रखेंगे। 18 से 37 साल आपकी उम्र होनी चाहिए, ये डेट दिया है 1/1/2020 तक। ये सारा आप पढ़ लें, इस पे कुछ भी नहीं है, आपको बस ध्यान रखना है इतना पैसा आपको मिलेगा अगर इस पेपर को निकालते हैं। इस पेपर का सिलेबस भी मैं आपको दूंगा और तैयारी करने का पैटर्न भी दूंगा, सब्र बनाए रखिए, अंत तक देखिएगा। इलेक्ट्रिकल वाले थोड़े निराश हो सकते हैं बट फिर भी कोई बात नहीं, मैकेनिकल से अच्छा उन्हें एक भी नहीं मिला। तो दो वैकेंसी आपके लिए है, डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग चाहिए, लेकिन जैसा मैं हमेशा बोलता हूं आपको तो सिर्फ एक ही वैकेंसी चाहिए। ये आपको भी दोनों को सैलरी सेम मिल रहा है, सिविल और इलेक्ट्रिकल को। तो चलिए आगे बात करते हैं। जूनियर इंजीनियर वैकेंसी का डिटेल मैं आपको दे देता हूं। जो जनरल कैटेगरी है, जो सबके लिए ओपन है, जो दूसरी स्टेट्स के लोगों के लिए भी ओपन है, उसकी सिर्फ 19 सीट्स हैं। कितनी सीट्स हैं? 19 सीट्स हैं। बाकी Punjab if not available in self, देखिए ये सारी कैटेगरीज को ये रिजर्व हो जाती हैं। 15 2 5 1 1 5 5 1 5 4, ये सारी कैटेगरीज हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लें और बहुत डिटेल में पढ़ लें। 2 6 3 5 1 1 एंड फाइनली 2 और उनासी, 79 और 2 81 वैकेंसीज आपकी, 81 वैकेंसीज आपकी बन रही हैं। इसको डिटेल में आप पढ़ सकते हैं। फ्रीडम फाइटर है, स्पोर्ट्स पर्सन है, डिसेबिलिटी है, डेफ और हार्ड हियरिंग है, तो ये सारी चीजें आपको पर पता होना चाहिए। ये सब कैटेगरीज होती हैं, ये सब कैटेगरीज होती हैं। आइए सिलेबस की बात करते हैं कि पंजाब वाले पेपर में क्या आपको पढ़ना होता है। उससे पहले जान लें कैसे अप्लाई करना है, इंपॉर्टेंट डेट्स देख लें। Starting dates for apply online, ये आपका स्टार्टिंग डेट है। Closing date for applying online, ये आपका क्लोजिंग डेट है। लास्ट डेट कितना है? 14/7/2020। तो इसको भी कोशिश करें 5 जुलाई से पहले खत्म करने का। इसको भी कोशिश करें कि आप इसकी फिलिंग 5 जुलाई से पहले खत्म कर दें। देखिएगा आगे, एप्लीकेशन फी कितना है? S C S T of all states, OBC of Punjab और S C S T of all state 500 रुपया, एक्स सर्विसमैन 500 रुपया, all other categories, all other categories 1000 rupees.
फिजिकल, ये पीडब्ल्यूडी ऑफ पंजाब, ये जो वहां उनके अपने पुराने एम्प्लॉइज के लिए किया है, एक्स सर्विसमैन के लिए 250, 500, और पेमेंट मोड आपका ऑनलाइन रहेगा जैसा राजस्थान में हमने डिस्कस किया था। अब देखते हैं सिलेबस फॉर पंजाब। सिलेबस को थोड़ा सा जानेंगे, सिलेबस में आपको डिटेल में समझाता हूं। देखिए बेटा, जो भी सिलेबस पूछा जाता है ये सिलेबस को दो हिस्से में बांटते हैं, इस सिलेबस को दो हिस्से में बांटते हैं। एक होगा आपका जनरल, जनरल में क्या रहेगा आपके सारे पंजाबी रहेगा, इंग्लिश रहेगा, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी रहेगा और वो सारे सब्जेक्ट जिसकी डिटेल मैं दे रहा हूं। दूसरा आपको मिलेगा टेक्निकल। टेक्निकल जो जनरल है ये आपका 30 क्वेश्चन होंगे 30 नंबर के, ये 19 क्वेश्चन, ये 90 क्वेश्चन होंगे 90 नंबर के, तो टोटल आपको पूछा जाएगा 120 मार्क्स के लिए, 120 मार्क्स के लिए। राजस्थान वाले का भी बहुत जल्द ये सारा एनालिसिस मैं आपको दूंगा, अगर आप मेरे कॉन्टैक्ट में आते हैं, नंबर पे व्हाट्सएप करते हैं या मेरे प्रोफाइल को फॉलो करते हैं, आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए इसको एक बार थोड़ा सा एनालिसिस आपके लिए मैं लेके आया हूं, इसको एक बार देख लीजिए सब लोग, इस एनालिसिस को देख लीजिए। जनरल कितने हैं, 30 क्वेश्चंस हैं। इंग्लिश कितनी पूछ रहा है, 5 नंबर की इंग्लिश पूछ रहा है। पंजाबी 5 नंबर की, तो आप बोलेंगे अरे सर हमें तो पंजाबी आती ही नहीं, हम दूसरी स्टेट से हैं। कोई बात नहीं बेटा, 5 नंबर से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला अगर आप बाकी सारे सब्जेक्ट्स में अच्छा स्कोर कर रहे हैं। जनरल नॉलेज और general awareness, GK and GA 5 marks, aptitude, mental ability, logical reasoning सारा 5 नंबर का, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी 10 नंबर का। कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी बहुत आसान आता है, जेई के लिए बहुत आसान पेपर माना जाएगा ये। सिविल इंजीनियरिंग पूरा जो सब्जेक्ट नॉलेज है, जो आपकी फील्ड का नॉलेज है, वो 90 नंबर का पूछा जा रहा है। इंजीनियरिंग मटेरियल्स हलवा सब्जेक्ट है एकदम, मैं शुरू करूंगा, मैं शुरू करूंगा, मैं बता रहा हूं बहुत जल्द मैं शुरू कर रहा हूं इसको अनअकैडमी पे। जल्दी से मुझसे जुड़िए और मेरा सब्सक्रिप्शन ले लीजिए ताकि आप सब्जेक्ट को मिस ना करें। 15 नंबर का आ रहा है बेटा सर्वेइंग एंड लेवलिंग, फिर से 15 नंबर, हलवा सब्जेक्ट। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन हलवा सब्जेक्ट एकदम। टोस और सोम थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है बच्चों को, थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर्स और स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स, लेकिन सोम से एक सोम अकेले से वो पूछ लेगा 8 मार्क्स का। पूरा एनालिसिस मेरे पास है इस पेपर का, क्यों? क्योंकि इसको करा रहा है थापर इंस्टीट्यूट और थापर में हमारे पास बहुत सारे कॉन्टेक्ट्स हैं, थापर से हम बहुत तरीके से एनालिसिस कर सकते हैं। मैं जानता हूं कि थापर कैसे पेपर बनाता है। चलिए बेटा, टोस और सोम 15 मार्क्स। हाईवे, ब्रिजेस और रेलवेज, जिसकी सारी वीडियोस मैं ऑलरेडी दे चुका हूं, रेलवे का पूरा कोर्स चल रहा है मेरा प्लस पे, अनअकैडमी प्लस पे, तो जुड़ जाओ जल्दी से, 15 नंबर के लिए पूछ रहा है। वाटर सप्लाई सैनिटेशन इरिगेशन, फिर से मेरा सब्जेक्ट जो 15 नंबर में पूछ रहा है। तो आपको एक बात ध्यान रखना है कि मैं कुछ सब्जेक्ट्स आपको ऑलरेडी दे चुका हूं, बाकी सब्जेक्ट्स मैं बहुत जल्द शुरू करने वाला हूं, तो जल्द से जल्द आपको जुड़ना होगा अनअकैडमी पे। और जिस भी बच्चे को डाउट है वो इस नंबर पे मुझे व्हाट्सएप करेगा, इस नंबर पे मुझे व्हाट्सएप करेगा अगर आप कोई भी इसके बारे में डिटेल्ड नॉलेज जानना चाहते हैं। Nine four triple six double eight nine eight three इस नंबर पे व्हाट्सएप करेगा। चलिए बात करते हैं आगे, SSC JEn सबसे बम्पर वैकेंसी, सबसे बम्पर वैकेंसी SSC-JE माने SSC-JE SSC junior engineer 2020-21 का नोटिफिकेशन। मैं बहुत डिटेल में इसको बता रहा हूं, ध्यान रखिएगा बेटा। इस वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन रिलीज डेट होगा, जो नोटिफिकेशन रिलीज डेट होगा वो होगा 4 अगस्त 2020। ये आपका छुप गया होगा शायद, लेकिन आप मान जाए, मैं बता रहा हूं क्या लिखा है। नोटिफिकेशन रिलीज डेट 4 अगस्त 2020, जुलाई के जस्ट बाद आपका ये पेपर का डेट आ जाएगा। उसके बाद लास्ट डेट टू अप्लाई रहेगा 3 सितंबर के आसपास का 5 बजे तक। जनवरी 2021 में टीयर 1 का एडमिट कार्ड आएगा, फरवरी 2021 में एग्जाम होगा। उसके बाद ये अभी नोटिफाई नहीं किया है। अब अगर आप जानना चाहते हैं कितनी वैकेंसी इसमें आएंगी, तो इसमें आने वाली वैकेंसीज का नंबर सुन के आप बहुत खुश हो जाएंगे बेटा। इसमें आने वाली वैकेंसीज का नंबर है 9272। 9272 माने कि 9250 से ऊपर की वैकेंसीज, तकरीबन 10,000 वैकेंसीज आने वाली हैं SSC-JE की 2020-21 में, जिसको लॉकडाउन का साल बोला जा रहा है, जिसमें लोग नौकरियां खो रहे हैं। उस साल में आपके पास नौकरी पाने का बेहतरीन अवसर है। तो शायद आपको समझ आया होगा कि कैसे हम सही नॉलेज से कोई भी पेपर निकाल सकते हैं। मैं बहुत जल्द इनका कोर्स शुरू करने वाला हूं, तो आप लोगों को मेरे साथ जुड़ना होगा और मैं, मुझे इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप करना होगा अगर आप इस एडवर्टाइजमेंट का भी डिटेल जानना चाहते हैं। ठीक है बेटा, आइए आगे बात करते हैं। अब आप फिर से मैं एक बार बताता हूं, जो लोग जुड़ना चाहते हैं वो अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेंगे AMUS का इस्तेमाल करके। AM मतलब Ankur Malik, US मतलब अनअकैडमी स्टडीज। इससे आपको कोई मतलब नहीं। आप जब सब्सक्रिप्शन लेने जाएंगे वहां नीचे कोड मांगेगा, इस कोड की जगह पे आपको लिखना होगा AMUS। 24 महीने का अगर लेंगे तो बहुत कम एक्स्ट्रा पैसा आपको देना होगा। इस AMUS से आपको क्या मिलेगा? AMUS से आपको 10% ऑफ मिलेगा जो भी आप लेना चाहते हैं। और साथ में मैं आपको ऑनलाइन टेस्ट सीरीज एक प्रोवाइड करूंगा बेटा, जिसमें आप सारे क्वेश्चंस को लगा सकते हैं। तो online test series free of cost मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। तो आप इस्तेमाल करें AMUS को, सब्सक्रिप्शन लें और मुझे भेज दें स्क्रीनशॉट इस नंबर पे जो यहां लिखा हुआ है at the bottom of the screen. तो आप जैसे ही स्क्रीनशॉट भेजेंगे हम अपना तैयारी शुरू कर देंगे। मैं इंडिविजुअल पर्सनलाइज्ड तैयारी करवा रहा हूं सब स्टूडेंट्स की। तो चलेगा बेटा, आपको काफी क्लैरिटी मिला होगा। बाकी आपको मेरा नंबर भी मिल गया है, जो बहुत बड़ी बात है आप लोगों के लिए। So this is it about this video. आप जहां भी इस वीडियो को देख रहे हैं, इस चैनल को जाके सब्सक्राइब करें, let's crack GATE ESE civil, ताकि डेली 9 बजे आप मेरी कोई भी क्लास ना छोड़ें और मुझसे लाइव जुड़ के आप मेरी सारी बातें सुन पाए और कैसे तैयारी करना है सब सीख पाए। और इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करिए ताकि सब लोगों को फायदा मिल सके। दूसरी बात, मेरा प्रोफाइल का लिंक बायो में मिल जाएगा, उसको फॉलो करिए। मैं अपने सेंटर पे भी बच्चों को समझाता हूं, मैं आप लोगों को भी समझाऊंगा।
तो ठीक है बेटा, गॉड ब्लेस यू ऑल, अच्छे से तैयारी करिएगा, all the best for your exams. Form सब लोग 5 जुलाई से पहले भर देंगे और फॉर्म भर के भी मुझे स्क्रीनशॉट भेजेंगे ताकि मैं आपकी तैयारी करवा सकूं। बाय बेटा, गॉड ब्लेस यू ऑल।